हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश वनरक्षक जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड के स्पेशल एग्जाम के लिए हम आपके लिए नया वीडियो लेकर आ चुके हैं। इस वीडियो में हम Hindi स्पेशल हम आपके लिए TOP QUESTIONS लेकर आए, टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस कवर करेंगे। इसका ये पहला वीडियो है, हमारा पहला पार्ट है Hindi का। और अगर आपका अच्छा रिस्पॉन्स सपोर्ट रहा तो हम इस सीरीज को पूरा कवर करवा देंगे। करीबन आपके सत्रह सौ जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं पूरे आपके कवर हो जाएंगे। क्लियर है? तो ये पटवारी में पूछे गए क्वेश्चन है, नए पैटर्न के हैं बिल्कुल, यहीं से आपके एग्जाम में सीधे सीधे क्वेश्चंस बनने वाले हैं। सो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर से देखिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारा पहला क्वेश्चन है गाइस, वाक्य उनसे यह दुर्दशा नहीं देखी जा सकती, इससे संबंधित वाच्य कौन सा है? वाच्य आपसे पूछा है, उनसे यह दुर्दशा नहीं देखी जा सकती, इससे संबंधित वाच्य कौन सा है? तो कर्मवाच्य ये है, कर्मवाच्य यानी कि आपका कर्मवाच्य करेक्ट आंसर हो जाएगा। और वन लाइनर के फॉर्मेट में लेकर आए ताकि आपका ज्यादा टाइम वेस्ट ना हो, सीधा सीधा क्वेश्चन एंड आंसर आपको पता चल पाए। अगला क्वेश्चन है हमारा, मूल धातु उठ का द्वितीय प्रेरणार्थ क्रिया शब्द निम्न में से कौन सा है? तो ये उठावना होता है, उठ का उठावना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना रचनाकार सुमित्रा नंदन पंत द्वारा लिखी गई? तो ये जो यामा रचना है ये लिखी गई है सुमित्रा नंदन पंत के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, उस असीम नीले अंचल में देख किसी की मृदु मुस्कान, मानो हंसी हिमालय की है, फूट चली फूट चली करती कर कलगान, उपयुक्त पंक्ति में उप, उपयुक्त पंक्तियों में निम्नलिखित में से कौन सा अलंकार है, ये आपसे पूछा गया है। तो देखिए यहाँ पर जो अलंकार है ये उत्प्रेक्षा अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वृद्धि स्वर संधि का उदाहरण सही उदाहरण है? तो इसमें से सदैव जो है ये वृद्धि स्वर संधि का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाक्य शायद प्रधानमंत्री जी आए निम्नलिखित में से या निम्न में से किस काल का उदाहरण है? शायद प्रधानमंत्री जी आए, है ना, शायद प्रधानमंत्री जी आए, ये भविष्य काल है, संभवतः संभाव्य भविष्य काल ये है, संभाव्य भविष्य काल ये है। तो यहां से हमारा संभाव्य भविष्य काल बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से रचना दीप शिखा के रचनाकार कौन है? तो महादेवी वर्मा की रचना है ये दीप शिखा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उपसर्ग का प्रयोग नहीं कर नहीं बनाया गया है? तो ये जो योग्यता शब्द है इसमें उपसर्ग का यूज नहीं होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से विदेशज शब्द का चयन कीजिएगा। तो इसमें से पेंशन जो है ये एक विदेशज सज्ज शब्द है। छंद के संबंध में वर्णों के उच्चारण में जो समय लगता है उसे क्या कहते हैं? तो छंद के संबंध में वर्णों के उच्चारण में जो समय लगता है उसको मात्रा कहा जाता है। वाक्य वहां रोज इतनी रात को आए तो लोग उसे कुलटा की कहने लगे। क्लियर है? निम्न में से किस काल का उदाहरण है? तो वहां रोज इतनी रात को आए तो लोग उसे कुलटा कहने लगे, कुलटा की कहने लगे। तो ये हेतु हेतुमद भविष्य काल का उदाहरण ये है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से झुकाव का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो झुकाव का पर्यायवाची शब्द होता है रुझान।
गाइज आगे बढ़े इस वीडियो में उससे पहले बता दें हमारा स्पेशल ऑफर चल रहा है सभी कोर्सेज पर अप टू 90% की छूट दी जा रही है आपको सभी कोर्सेज पर। अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है कर लीजिएगा, बेस्ट टाइम है, बेस्ट ऑफर है आपके लिए, क्योंकि 12 से 16 मई तक ये ऑफर चलेगा आपका, उसके बाद में ये ऑफर समाप्त हो जाएगा। 90% तक की छूट दी जा रही है हमारे सभी कोर्सेज पर और कूपन कोड है Royal Study स्पेशल। ये कूपन कोड अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपको अप टू 90% तक का डिस्काउंट मिल जाएगा। कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। क्लियर है? तो पूरी चीज़ें आप चेकआउट कर सकते हैं, एक एक चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएगी। और हमारी ये जेल प्रहरी की फॉरेस्ट गार्ड की स्पेशल TEST SERIES है, नए पैटर्न की TEST SERIES है। आपने इनरोल नहीं किया है कर लीजिएगा, बेस्ट टाइम है, बेस्ट ऑफर है। और एग्जाम से पहले प्रैक्टिस अगर आपने नहीं की है ऑनलाइन तो जरूर से ऑनलाइन प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्योंकि गाइस सबसे ज़्यादा जरूरी होती है। हमने पटवारी की में देखा है जिन लोगों की अच्छी खासी प्रैक्टिस थी ऑनलाइन एग्जाम की या फिर ऑनलाइन TEST SERIES की टेस्ट लगाने की, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा जो अगर हम देखें पेपर को अटेम्प्ट करना काफ़ी ईजी रहा है और उनको पहले से एक्सपीरियंस था ऑनलाइन एग्जाम का। इसके अलावा उन्होंने टाइम मैनेजमेंट पर भी ध्यान दिया था, तो उस, उनमें उनको काफ़ी हेल्प मिली थी इससे। तो इसीलिए आपको बता रहे हैं कि आप एक बार जरूर से डेमो चेकआउट करिएगा, डेमो भी इस पर डला है। और ये हमारी एसआई की स्पेशल TEST SERIES है, MPPSC की स्पेशल TEST SERIES है। ये हमारी ई बुक है 2023 की मध्य प्रदेश के CURRENT AFFAIRS की, जिसमें जनवरी से दिसंबर 2023 तक का पूरा CURRENT AFFAIRS आपको मिलेगा। ये हमारी 2022 की मध्य प्रदेश CURRENT AFFAIRS की ई बुक है और ये 2021 की। इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है, आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इनके बारे में कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शब्द युग्म सकल सकल के सही अर्थ भेद का चयन कीजिएगा। तो संपूर्ण टुकड़ा, ये सकल सकल सही युग्म सही अर्थ भेद है बेसिकली, ये सकल यानी संपूर्ण, सकल यानी टुकड़ा, ये सही युग्म है बेसिकली सकल और सकल का। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिएगा। उज्ज्वल जो है इसमें डबल जा आता, देखिए उज्ज्वल ऐसे लिखा जाता है ना कि ऐसे, तो ये अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। तो हमारा ये उज्ज्वल उज्ज्वल अशुद्ध वर्तनी वाला ही पूछा है हमसे, तो ये आपका करेक्ट रहेगा। निम्नलिखित में से पत्थर का तत्सम शब्द क्या होता है? प्रसर, प्रस्तर जो होता है ये पत्थर का तत्सम शब्द होता है। निम्नलिखित में से वाक्य के पूर्णता शुद्ध रूप या फिर त्रुटि रहित वाक्य का चयन कीजिएगा। आपको छोड़कर सभी आए थे, ये त्रुटि रहित वाक्य यानी शुद्ध है पूर्णता। निम्नलिखित में से लोकोक्ति अच्छी मति जो चाहो बूढ़े पूछा जाओ का क्या अर्थ है? तो बड़े बूढ़ों की सलाह से कार्य सिद्ध हो सकते हैं, यह इसका अर्थ है। निम्नलिखित में से कृतवाच्य का वाक्य बताइए। तो मैं पुस्तक नहीं पढ़ सकता, ये कृतवाच्य का वाक्य है। निम्नलिखित में से वाक्य के पूर्णता शुद्ध रूप या त्रुटि रहित वाक्य बताना है, आपके आज्ञा के अनुसार कार्य होगा, यह त्रुटि रहित वाक्य है। निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द पुल्लिंग है? बिच्छू, रीछ, जुगनू, ये सभी पुल्लिंग है ना कि स्त्रीलिंग है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है, व्यंजनों के उच्चारण स्थानों की दृष्टि से जिन व्यंजनों के उच्चारण में निचला ओष्ठ दांतों को स्पर्श करता है उनको क्या कहते हैं? तो उनको दंतोष्ठ व्यंजन बोला जाता है। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द का चयन करिएगा। तो अनधिकार ये शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। निम्न में से अकर्मक क्रिया वाक्य का चयन कीजिएगा। तो पानी गिरता है, ये अकर्मक क्रिया वाक्य का उदाहरण है। छंद शास्त्र में रिक्त स्थान दो प्रकार के होते हैं, लघु और गुरु। तो छंद शास्त्र में वर्ण दो प्रकार के होते हैं, एक होता है लघु, दूसरा होता है गुरु। निम्नलिखित में से कौन सी रचना धर्मवीर भारती की नहीं है? तो एकांत संगीत धर्मवीर भारती की रचना नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य कर्मवाच्य का उदाहरण नहीं है? ये वे इस दुर्दशा को नहीं देख सकते, ये कर्मवाच्य का उदाहरण नहीं है। निम्नलिखित में से त्रुटि रहित वाक्य का चयन कीजिएगा। तो त्रुटि रहित वाक्य जो इसमें से है, यह पुस्तक विद्वता विद्वत्ता पूर्वक लिखी गई है, ये त्रुटि रहित वाक्य है। अगला क्वेश्चन है, पुलक प्रकट करती है धरती रहित तृणों के नोकों से, मानो झूम रहे तरु की मंद पवन के झोंकों से। उपयुक्त पंक्तियों में निम्नलिखित में से कौन सा अलंकार है? तो इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। निम्नलिखित में से रूढ़ शब्द का चयन कीजिएगा तो धन जो है ये रूढ़ शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिएगा, उपयुक्ति ये शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। स्त्रीलिंग शब्द का चयन कीजिएगा तो छिपकली जो है ये एक स्त्रीलिंग शब्द है। कौन सा शब्द ढाढ़स ढाढ़स का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो किंकरी जो है यह ढाढ़स का पर्यायवाची शब्द नहीं है। छंद के संबंध में वर्णों के उच्चारण में जो समय लगता है उसे मात्रा कहते हैं। लघु वर्णों की मात्रा रिक्त स्थान और गुरु वर्णों की मात्रा रिक्त स्थान होती है। तो लघु वर्णों की मात्रा एक होती है और गुरु वर्णों की मात्रा दो होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लोकोक्ति का अर्थ किसी से कोई वास्ता ना रखना है? अंधों का ना लेन ना माधो का देन. क्लियर है? उदो का ना उदो का लेन ना माधो का देन, ये जो है किसी से कोई वास्ता न रखना का अर्थ है। अगला क्वेश्चन है, वर्तनी व्याकरण और अनावश्यक शब्दों के प्रयोग की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? आपसे मिलकर महानतम प्रसन्नता हुई, यह अशुद्ध वाक्य है। निम्नलिखित में से एकाएक में कौन सा समास है? तो अव्ययीभाव समास है इसमें एकाएक में। निम्नलिखित में से बहुवचन शब्द का चयन कीजिएगा तो आप लोग ये बहुवचन शब्द हैं। वाक्य, विजय चालक से गाड़ी चलवाता है है ना, विजय चालक से गाड़ी चलवाता है, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया का सही उदाहरण है? तो प्रेरणार्थक क्रिया का सही उदाहरण है। निम्नलिखित में से शिक्षा का तद्भव शब्द पूछा है तो सीख होता है शिक्षा का। इसके अलावा शब्द युग्म सकट और सकट, सही अर्थ भेद का चयन आपको करना है तो सकट का होता है मचान और सकट का होता है बैलगाड़ी। तरंग का पर्यायवाची शब्द तो हिलोर होता है तरंग का पर्यायवाची शब्द। द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया शब्द करवाना का मूल धातु शब्द निम्न में से कौन सा है? तो कर ये होता है। सामान्यतः छंद के चार चरण होते हैं। निम्नलिखित में से शब्द के शुद्ध रूप या शुद्ध वर्तनी का चयन करिएगा तो छत्र छाया ये होता है शुद्ध वर्तनी। वाक्य, यदि तुमने मेहनत की होती तो तुम पास हो जाते। निम्न में से किस काल का उदाहरण है? तो हेतु हेतु मत भूतकाल का यह उदाहरण है। निम्न में से किस विकल्प में प्रतिशत चिन्ह का प्रयोग सही किया गया है? कार्यालय में तीस प्रतिशत महिलाएं उपस्थित थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आसन्न भूतकाल का सही उदाहरण कौन सा है? तो अध्यापिका पढ़ाकर आई है, ये आसन्न भूतकाल का उदाहरण है। निम्नलिखित में से किस विकल्प में सम्मान समानता सूचक चिन्ह का प्रयोग सही किया गया है? कृतज्ञ is equals to उपकार मानने वाला, ये समानता सूचक शब्द है, यानी समानता यानी बराबर वाला।
अगला क्वेश्चन है, वाक्य पक्षियों में रात, देखिए पक्षियों से रात में सोया जाता है, इससे संबंधित वाच्य कौन सा है? तो भाववाची है। निम्नलिखित में से कौन सी रचना सूरदास की नहीं है? कवितावली। शब्द मिल का अर्थ कारखाना है, तो मिल का अर्थ बताइए दूरी की माप। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से हाथों से हथियाना बात से बतियाना किस क्रिया के उदाहरण है? तो नाम धातु क्रिया के उदाहरण है, हाथ से हथियाना बात से बतियाना। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कर्मधारय समास का सही उदाहरण है? तो कुमार श्रमणा ये कर्मधारय समास का उदाहरण है। तत्सम शब्द का चयन करना है तो धान्य जो होता है इनमें से तत्सम शब्द है। निम्नलिखित में से देखिए दिए गए वाक्य के लिए निम्न में से कौन सा शब्द का चयन कीजिएगा, मतलब शब्द, एक शब्द का चयन कीजिएगा, किसी की कृपा से परम संतुष्ट ये कृतज्ञ ये होता है। निम्नलिखित में से तरस का विलोम क्या होता है? तो तृप्ति होता है तरस का विलोम। निम्नलिखित में से मुहावरा हाथ का मेल का अर्थ क्या है? तुच्छ या त्याज्य वस्तु हाथ का मेल। निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्द बहुवचन है? केस, क्लोक ये सभी बहुवचन हैं। निम्नलिखित में से शब्द युग्म आहुत, आहुति के सही अर्थ यानी आहुत यानी बुलाया हुआ और आहुति यानी होम। निम्नलिखित में से किस मुहावरे का अर्थ कुछ अप्रत्याशित बात सुनकर स्तब्ध रह जाना है? तो काटो तो खून नहीं निकलता, इस तरह से आप कह सकते हैं। निम्नलिखित में से कृतज्ञ का सही समास विग्रह कौन सा है? तो कृतज्ञ, कृत को मानने वाला कृतज्ञ होता है। निम्नलिखित में से बहुवचन शब्द का चयन करें, होश ये बहुवचन शब्द है। निम्नलिखित में से त्रुटि रहित वाक्य का चयन कीजिएगा, आपकी शंकाओं का समाधान हो जाना चाहिए, ये त्रुटि रहित वाक्य है। निम्नलिखित में से क्रिया विशेषण उपवाक्य कौन सा है? तो जब वर्षा हो रही थी तब मैं घर में था, ये क्रिया विशेषण उपवाक्य है। निम्नलिखित में से कौन सा मुहावरा, निम्नलिखित में से मुहावरा रीढ़ टूटना का अर्थ क्या है? तो आधारहीन रहना। दिए गए वाक्य के लिए निम्न में से एक शब्द का चयन कीजिएगा जो ममतत्व से रहित हो, निर्मम वो होता है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए प्रश्न को चार भागों में बांटा गया है, है ना, ए बी सी डी क्रमांक दिए गए हैं। आपको यहाँ देखना है कि वाक्य के किस भाग में व्याकरण, भाषा, वर्तनी, शब्दों के गलत प्रयोग या इसी तरह की कोई त्रुटि तो नहीं है। यदि त्रुटि होगी तो वाक्य के किसी एक भाग में ही होगी और उस भाग का क्रमांक ही उसका उत्तर होगा। यदि वाक्य त्रुटि रहित है तो कोई नहीं, तो कोई त्रुटि नहीं का चयन करें। वाक्य है आटा पिसाने के लिए ए, है ना, उसको घर से लगभग पांच किलोमीटर भी दूर जाना पड़ता है सी, और त्रुटि कोई त्रुटि नहीं डी। क्लियर है? तो इसमें जो त्रुटि रहित वाक्य है यह है आटा पिसाने के लिए, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। ये फर्स्ट वाला ऑप्शन जो कि करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। निम्नलिखित में से दासी का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो परि परिचारिका ये होता है। अगला है, नीचे दी गई पंक्तियों में से में निम्न में से कौन सा अलंकार है? नीचे दी गई पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसमें जो अलंकार होता है ये होता है श्लेष अलंकार, जो आपको दे रखी है नर की नर, नर की अरु नल नीर की गति, नल नीर की है ना, नर की अरु नल नीर की गति एक कर जोय जेतो नीचो है चले ते तो ऊंचो होए, तो इसमें श्लेष अलंकार आता है। निम्नलिखित में से मेरी बाग में मारुत गरुड़ गजराज का बल है, पंक्ति में कौन सा रस है? तो वीर रस इसमें आता है।
निम्नलिखित प्रश्न में पांच कथन दिए गए हैं, इन्हें इस तरह क्रमबद्ध कीजिए कि उनसे एक अर्थपूर्ण परिच्छेद बन जाए, जिस फिर बाद उसके बाद दिए गए विकल्पों में सही विकल्प का चयन कीजिएगा। क्लियर है? तो देखिए हमें सही बताना है पहले। अब यहाँ पर पहले कौन सा आएगा? तो जाति, देश और काल की सीमा से में बंधे रहकर यदि हम साहित्यिक एकता से ही दूर जा पड़ेंगे। देखिए जाति, देश और काल की सीमाओं से बंधे रहकर यदि हम साहित्यिक मूल्यांकन प्रस्तुत करेंगे तो साहित्य के मूल उद्देश्य तथा सामयिक आवश्यकता रागात्मक एकता से ही दूर जा पड़ेंगे। क्लियर है? तो इसका सही जो रहेगा ये रहेगा पहला, ये दूसरा रहेगा, ये तीसरा रहेगा और ये चौथा और ये पांचवा रहेगा। यानी कि इसका जो क्रम रहेगा ये रहेगा C D B A E, C B C D B A E. तो ये इसका सही क्रम रहेगा, option number B correct answer यहाँ से रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दिए गए शब्द के अर्थ विकल्पों में दिए गए हैं, इनमें से कोई एक विकल्प गलत है, आपको गलत का विकल्प अर्थात जो संबंधित शब्द का अर्थ नहीं का चयन करना है, कौशिक यानी व्यवधान। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सर्वनाम का चयन कीजिएगा, क्या यह सर्वनाम है? नीचे दी गई पंक्तियों में निम्न में से कौन सा अलंकार है? नहीं पराग, नहीं मधुर मधुर, नहीं विकास ही काल, अली कली ही सो बंदियों, आगे कौन हवाल। तो इसमें अन्योक्ति अलंकार आता है। नीचे दी गई पंक्तियों में निम्न में से कौन सा अलंकार है? लाली मेरे लाल की जित देखो तित लाल, लाली देखन में गई मैं भी हो गई लाल। तो ये अनुप्रास अलंकार का उदाहरण है। निम्नलिखित में से त्रुटि रहित वाक्य का चयन कीजिएगा, मैं इसका कारण बता सकता हूँ, ये त्रुटि रहित वाक्य है। निम्नलिखित वाक्य में से दिए गए वाक्य के लिए निम्न में से एक शब्द का चयन करिएगा जिसके दांत ना जन्मे हो उसको उदंत बोला जाता है। निम्नलिखित प्रश्न पांच विकल्प दिए हैं, इस तरह से इसको जमाना है, हमने पहले जमाना है तो इसी तरह से। तो देखिए यहाँ पर पहले हमें किस तरह से इसको जमाना है, इस तरह से विलोम शब्द का अर्थ उल्टा या विपरीत, और विलोम शब्द का अंग्रेजी पर्याय एंटोनियम होता है। विलोम अर्थ शब्दों में विपर्याय विपर्यायवाची होते हैं शब्दों को विपर, अतः किसी शब्द का उल्टा अर्थ व्यक्त करने वाला शब्द विलोमार्थी शब्द कहलाता है, प्रतिलोमार्थी विलोम शब्द भी कहते हैं। इस तरह से ये है बेसिकली इसको जमाना है। तो इसका जो क्रम रहेगा ये बी डी ए सी रहेगा, B D B D A है ना, एक दो तीन चार और पाँच। तो B D B D A C E ये इसका बेसिकली क्रम रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तुम चोरी करोगे तो पकड़े जाओगे वाक्य के संबंध में काल कौन सा है? तो हेतु हेतु मत भविष्य काल इसमें आता है। अब यहाँ पर आपको बताना है चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया है। क्लियर है? वहां साधु, वहां सच्चा साधु है जो कुछ पता पाता है वही खाकर संतुष्ट हो जाता है, कभी भी घना कभी मुट्ठी चना, है ना। तो यहाँ पर उद्धरण चिन्ह जो है इसका प्रयोग नहीं किया गया है। किसी शब्द अथवा गणित के अंकों के मध्य समानता या बराबरी आदि को दर्शाने के लिए निम्नलिखित में से किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो तुल्यता सूचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से आवो आज नहर में तेरा जाए वाक्य से संबंध वाच्य कौन सा है? तो भाववाच्य है। निम्नलिखित में से यौगिक शब्द का चयन करिएगा, पीलापन ये एक यौगिक शब्द है।
किस चंद्र के प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती है? तो चौपाई में होती है। निम्नलिखित में से निट्ठुर का पर्यायवाची शब्द क्या है? निर्दय होता है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अश्व का पर्यायवाची नहीं है? तो कोमा की अश्व का पर्यायवाची नहीं है। निम्नलिखित में से मुहावरा पांव उखड़ जाना का क्या अर्थ है? पराजित होकर भाग जाना। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के सरोज स्मृति में कौन सा रस दिखता है एवं उसका स्थायी भाव क्या है? तो करुण रस दिखता है, उसका स्थायी भाव शोक होता है। निम्नलिखित में से त्रुटि रहित वाक्य का चयन कीजिएगा। हमारे कॉलेज में कॉमर्स की शिक्षा दी जाती है, ये त्रुटि रहित वाक्य है। जो शब्द क्रिया के अर्थ में विशेषता प्रकट करते हैं उन्हें क्रिया विशेषण अवयव कहते हैं और इसे अविकारी विशेषण भी कहते हैं। नीचे दी गई पंक्ति में कौन सा रस है उसका स्थायी भाव क्या है? तो मज्जा मांस रुधिर पतनारे सुनी मिछली कस होई निहारे, इसमें विभत्स रस है और जुगुप्सा इसका स्थायी भाव होता है। निम्नलिखित में से निम्न में से शब्द के शुद्ध रूप या शुद्ध वर्तनी का चयन करिएगा। पारिश्रमिक ये शुद्ध वर्तनी होता है। कौन सी रचना रचनाकार रामवृक्ष मैनीपुरी की नहीं है? तो अवंतिका इनकी ये नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्वंद्व समास का सही उदाहरण नहीं है? कष्टापन्न ये द्वंद्व समास का सही उदाहरण नहीं है। निम्न में से तत्सम शब्द का चयन कीजिएगा। यशोदा तत्सम शब्द का उदाहरण है। निम्नलिखित में से जो जीता वही सिकंदर वाक्य में प्रयुक्त जो वही किस प्रकार के सर्वनाम है? तो संबंध सूचवाचक होते हैं। निम्नलिखित में से किस मुहावरे का अर्थ दोष या कलंक लगाना होता है? तो बट्टा लगाना इसको बेसिकली बोला जाता है। किस मुहावरे का अर्थ दोष या कलंक लगाना? तो बट्टा लगाना यानी दोष या कलंक लगाना। निम्न में से उपयुक्त विकल्प का चयन कर रिक्त स्थानों की पूर्ति करिएगा। मदर टेरेसा का यश संसार भर में फैला हुआ है, तो इसमें यश आपका आएगा। निम्नलिखित में से असंगत बेमेल शब्द का चयन कीजिएगा। परिणाम बेमेल शब्द है। निम्नलिखित में से शब्द युग्म थाती थाती का सही अर्थ भेद का चयन करिएगा। थाती यानी होता है स्थिरता और थाती यानी होता है धरोहर, तो ये दोनों अलग अलग हैं, इनके इस तरह से अर्थ भी होते हैं। गाइस यहाँ पर हमने पूरे हंड्रेड क्वेश्चंस आपको कवर करवा दिए Hindi के। और गाइस यहाँ पर हमने जो देखा है वन लाइनर के फॉर्मेट में, बेसिकली ये हमने पहला ही वीडियो डाला है, बट ये वन लाइनर के फॉर्मेट में कवर करना सही नहीं रहेगा। इसको हम एमसीक्यू फॉर्मेट में ही कवर करवाएंगे आपको, क्योंकि वन लाइनर में आपको समझ में ही नहीं आएगा कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा है, क्या पूछना चाह रहे हैं, क्या चीजें हैं। तो आपको हम एमसीक्यू फॉर्मेट में इसको करवाएंगे वस्तुनिष्ठ टाइप में। क्लियर है? आप आगे से जो वीडियो आपको देखने को मिलेंगे वो वस्तुनिष्ठ प्रश्न के माध्यम से देखने को मिलेंगे और उसमें भी हम टॉप हंड्रेड, टॉप टू हंड्रेड के फॉर्मेट में कवर करेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारा स्पेशल ऑफर चल रहा है सभी कोर्सेज पर, अप टू नाइन्टी परसेंट की छूट दी जा रही है आपको सभी कोर्सेज पर। सोलह मई दो हज़ार तेईस इसकी आखिरी तारीख है। इसके बाद में ये ऑफर समाप्त हो जाएगा, दोबारा से ये ऑफर आपको देखने को नहीं मिलेगा। Royal Study कूपन कोड है, अगर आपने अप्लाई अभी तक एनरोल नहीं किया है कर लीजिएगा, काफी अच्छी स्पेशल ऑफर है। और कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारे जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की स्पेशल TEST SERIES है, एमपीएसआई की स्पेशल TEST SERIES है, MPPSC की स्पेशल TEST SERIES है, ये एमपी CURRENT AFFAIRS की ई बुक है दो हज़ार तेईस की, ये दो हज़ार बाईस की और ये दो हज़ार इक्कीस की अवेलेबल है। इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डलिए, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इनके बारे में कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं। क्लियर है? तो गाइज I think ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं कि किसी और भी टॉपिक पे आपके लिए वीडियो लेकर आया जाए तो आप हमें कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं। क्लियर है? तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।